Hello students, welcome to study with concepts. So दोस्तों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने geography एक geography की एक सीरीज स्टार्ट करी है, है ना। हम लोगों ने लास्ट क्लास में फर्स्ट पार्ट देखा था geography का, और आप सभी को पता है कि चाहे आपका कोई सा भी कॉम्पिटिटिव exam हो, आपको geography से क्वेश्चंस ज़रूर से ज़रूर देखने को मिलेंगे ही, है ना। तो जितनी भी हमारी क्लासेस चलेगी ये सभी exams के लिए है, चाहे आपका RAILWAY हो, NTPC हो, है ना, आपका SSC हो, क्लियर। इसी प्रकार से DFCCIL हो, KVS संगठन हो, कोई सा भी exam हो आपका, यहाँ से आपको बिल्कुल क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, क्लियर। तो चलिए देखिएगा, लास्ट क्लास में हम लोगों ने यहाँ पर एक, मैंने आपको एक होमवर्क दिया था जिसका सभी स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया था। क्या question था वो? This is the brightest planet in our solar system, means यह हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। कौन सा? तो बिल्कुल शुक्र आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, वीनस आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्लियर। देखिएगा, मैं यहाँ पर आपको लिख देता हूँ कुछ कुछ चीजें। यदि आपसे ब्राइटेस्ट प्लैनेट पूछ ले, यदि आपसे ब्राइटेस्ट प्लैनेट पूछ ले, या फिर आपको कह दे कि इवनिंग एंड मॉर्निंग स्टार किसे कहा जाता है, ठीक, उसके बाद या फिर इतनी चीज, ठीक। अब तो फिर आपका यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? वीनस, ठीक है। वीनस को ब्राइटेस्ट प्लैनेट भी कहा जाता है, वीनस को इवनिंग एंड मॉर्निंग स्टार भी कहा जाता है, क्लियर। अगर आपसे पूछ ले कि भाई ब्लू प्लैनेट कौन सा है, ब्लू प्लैनेट कौन सा है, ब्लू प्लैनेट कौन सा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? अर्थ, ठीक। अगर आपसे पूछ ले ग्रीन प्लैनेट कौन सा है, अगर आपसे पूछ ले ग्रीन प्लैनेट कौन सा है, तो आपका आंसर हो जाएगा यूरेनस, ठीक। अगर आपसे पूछ ले येलो प्लैनेट कौन सा है, येलो प्लैनेट, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? जुपिटर। उसी प्रकार से यदि आपसे पूछ ले रेड प्लैनेट कौन सा है, तो ये तो इजी है, रेड प्लैनेट है मार्स, क्लियर। तो इतनी चीजें आपको अभी यहां पर ध्यान में रखनी है, इसे एक बार अपनी कॉपी में लिख लीजिए। ब्राइटेस्ट प्लैनेट कहे तो Venus, evening and morning star कहे तो Venus, blue planet Earth, green planet Uranus, yellow planet Jupiter और रेड प्लैनेट मार्स, क्लियर। इतनी चीज क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question देखेगा।
अगला question है यहाँ पर, which one of the following planets is called sister of earth? निम्न में से किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? मींस जो अर्थ की सिस्टर किसे कहा जाता है हमें ये बताना है। तो बिल्कुल ये भी क्या है, वीनस ही है, है ना, ये भी आपका क्या हो जाएगा, वीनस ही हो जाएगा। तो बिल्कुल सिस्टर ऑफ अर्थ किसे कहा जाता है, वीनस को, शुक्र को। इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगला question, who discovered the north pole? तो देखेगा यहाँ पर नॉर्थ पोल जो है वो किसने डिस्कवर किया हमें ये बताना है। तो यहाँ पर हमें दोनों चीज पता होना चाहिए, नॉर्थ पोल भी पता होना चाहिए, साउथ पोल भी पता होना चाहिए। क्लियर? तो देखिएगा यहाँ पर नॉर्थ पोल जिसने डिस्कवर किया है वो है Robert Peary. Clear? Robert Peary है जिन्होंने नॉर्थ पोल की खोज की। उसी प्रकार से साउथ पोल की खोज की है एमंडसेन ने, साउथ पोल की। क्लियर? किसने? एमंडसेन ने। क्लियर? तो दोनों चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। फिर से हम इसको रिपीट कर लेते हैं। Who discovered the north pole? तो Robert Peary. Who discovered the south pole? So Amundsen. Clear? चलिए आगे बढ़े। अब एक चीज और मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूं, जैसे कि ये question है, who first measured the circumference of the earth? किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि को मापा? तो देखिएगा सबसे पहले मापा था इरेथोस्थेनिस ने, है ना। ये इरेथोस्थेनिस कौन है? Father of geography. Clear? Father of geography कौन है? इरेथोस्थेनिस। इन्हीं ने सबसे पहले अर्थ की सरकमफ्रेंस को मेजर किया था। क्लियर? अब यहाँ पर आप लोग कुछ कुछ यहाँ पर वैल्यूज याद रख लो जो कि exam में पूछी जाती है। सरकमफ्रेंस से मुझे यहाँ पर याद आ रहा है। तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले आपसे रोटेशन स्पीड ऑफ अर्थ पूछ सकता है। Rotation speed, speed of earth क्या है रोटेशन स्पीड ऑफ अर्थ? तो ध्यान दीजिएगा वन सिक्स सेवन जीरो, सोलह सौ सत्तर किलोमीटर पर आवर। क्लियर? उसी प्रकार से आपसे रिवॉल्यूशन स्पीड भी पूछ सकता है। रिवॉल्यूशन स्पीड ऑफ अर्थ क्या हो जाएगा? 29.8 किलोमीटर पर आवर। बिल्कुल exam में पूछा जाता है। Rotation speed of earth 1670 kilometre per hour, revolution speed of earth 29.8 kilometre per hour. उसी प्रकार से डेंसिटी ऑफ अर्थ है ना, घनत्व भी पूछा जाता है अर्थ का। तो डेंसिटी ऑफ अर्थ जो है वो है कितनी? 5.52। कितनी है भैया? 5.52। क्लियर? उसी प्रकार से एस्केप वेलोसिटी भी याद रख लो, exam में पूछा जाएगा। एस्केप वेलोसिटी, तो एस्केप वेलोसिटी है कितनी? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर है। Eleven point two kilometre per hour, ठीक, इतनी चीज़ क्लियर है। ठीक है, तो ये चीज़ नहीं, इसके वेलोसिटी है ना, तो ये सेकंड में आएगा, हाँ 11.2। ठीक है, तो इतनी चीज़ें क्लियर है क्या? तो ये बिल्कुल यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। Who first measured the circumference of earth, तो यहाँ पर हो जाएगा Eratosthenes. Rotation speed of earth, तो ये हो जाएगा 1670 kilometre per hour. Revolution speed of earth 29.8, density of earth 5.52 और इसका वेलोसिटी 11.2। बस ये चीज़ यहाँ पर आप लोग को याद रखनी है। जितनी भी इस स्लाइड में मैंने आपको जो चीज़ें लिखवाई है ये बिल्कुल exam में question बन के आता है, यहाँ से बिल्कुल exam में question बन के आता है। क्लियर? आगे बढ़े, अगले question की ओर चलें, चलिएगा। अगला question देखेगा यहाँ पर, व्हाट आर द नेचुरल, एक याला भी question रहने देते हैं, इसको हम आगे करेंगे जब कॉन्टिनेंट माउंटेन्स के बारे में जब हम लोग पढ़ेंगे तब हम लोग इसको करेंगे। ठीक है, उसके बाद ये वाला भी अभी रहने दो, यहाँ से स्टार्ट करो। What is the angle of inclination of earth's axis to its orbital plane? पृथ्वी की धुरी के झुकाव का कोण उसके कक्षीय तल पर कितना है, तो ये हमें बताना है। तो इसका आंसर आप लोग मुझे यहाँ पर कमेंट करके बताइएगा कितना हो जाएगा। यहाँ पर साढ़े छियासठ डिग्री है या फिर साढ़े तेईस डिग्री है या फिर sixty six three by four है या फिर नाइन्टी डिग्री है। ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, है ना। ये तो पता है ना अर्थ की एक्सिस मतलब कितने डिग्री पर झुका है। ठीक है, तो इस चीज़ का आप लोगों को होमवर्क मुझे बताना है आंसर। ठीक, ये तो ईजी है। आगे बढ़ते हैं। What is the average radius of earth? Earth की एवरेज रेडियस कितनी है? तो देखिएगा पृथ्वी की जो औसत त्रिज्या है वो कितनी है, 6400 किलोमीटर। कितनी है? 6400 किलोमीटर। ये क्या है? एवरेज रेडियस है अर्थ की। तो बिल्कुल ये exam में पूछा जाता है कि what is the average radius of earth, answer हो जाएगा 6400 किलोमीटर। ठीक है, उसी प्रकार से अगर मैं आपको डायमीटर कह दूं तो diameter of earth, diameter of earth ये एवरेज रेडियस है, है ना, एवरेज रेडियस है 6400 बिल्कुल। तो डायमीटर ऑफ अर्थ है आपका one two seven five six, one two seven five six kilometre. ठीक है, उसी प्रकार से पोलर डायमीटर जो है, पोलार का डायमीटर, पोलर डायमीटर जो है वो है 12714। ठीक, अब ये दोनों के बीच में क्या डिफरेंस भी पूछा जाता है कि डायमीटर ऑफ अर्थ और पोलर डायमीटर के बीच का डिफरेंस कितना है। तो ये टोटल कितना है, 12756 माइनस 12714 कितना हो जाएगा, 42 किलोमीटर। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा।
क्लियर? ये तीनों question यहाँ पर ध्यान रखो क्या है, फिर से अपन रिपीट कर लेते हैं। What is the average radius of earth? चौंसठ सौ kilometre. Diameter of earth one two seven five six kilometre. Polar diameter one two seven one four kilometre. दोनों के बीच डायमीटर ऑफ अर्थ और पोलर डायमीटर के बीच डिफरेंस कितना है? तो 42 किलोमीटर। क्लियर है इतनी चीजें? ठीक है, आगे बढ़े, चलिएगा। अगला question, current sequence of earth from interior to surface, पृथ्वी की सही क्रम क्या है? मतलब अंदर से बाहर तक का हमें यहाँ पर बताना है। तो देखिएगा सबसे पहले यहाँ पर क्या आता है, सबसे पहले अंदर क्या होता है? कोर। सबसे पहले अंदर कोर होता है, फिर मेंटल होता है, और फिर ऊपरी जो परत है वो क्या कहलाती है? क्रस्ट कहलाती है। बिल्कुल, तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। मैं आपको डायग्राम में भी दिखा देता हूँ, देखिएगा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर देखो सबसे अंदर ये वाला जो भाग है, ये वाली जो चीज़ है, ये वाली, ठीक, ये वाली जो चीज़ है, ये थोड़ा सा यहाँ पर बड़े साइज में बता दिया गया है क्योंकि यही वो पूरी चीज़ है। ठीक, तो देखिएगा ये जो है आपका, ये आपका क्या है? कोर, जो कि है इनर कोर। ठीक, ये आपका होता है आउटर कोर। ठीक, फिर यहाँ पर ये जो आएगा, यहाँ पर ये आपका पूरा, ठीक, ये जो आएगा यहाँ पर ये आपका लोअर मेंटल, फिर यहाँ पर ये जो रहेगा ये आपका रहेगा अपर मेंटल, ठीक, और फिर ये ऊपर वाला जो रहेगा ये क्या हो जाएगा? क्रस्ट। तो इस चीज़ को हमें यहाँ पर ध्यान में रखना है। क्लियर? अब यही चीज़ को हम बड़ा करके देखते हैं, बड़े साइज में देखते हैं इतनी चीज़ें। देखो ये सबसे नीचे वाला इनर कोर, ऊपर वाला आउटर कोर, फिर है क्या लोअर मेंटल, फिर है अपर मेंटल, और फिर सबसे ऊपर crust, outer layer. Clear? Inner layer core है, आउटर लेयर क्रस्ट है। तो हमें यहाँ पर ध्यान में रखना है, क्या ध्यान में रखना है? C M C, C M C. Clear? Core, mantle, crust. Clear? आप सभी लोगों को क्रस्ट, मेंटल, कोर के हिसाब से याद रहेगा, तो आप बाहर से अंदर की ओर याद रख लो। तो जब बाहर से अंदर की ओर याद है तो अंदर से बाहर की ओर कोर, मेंटल, क्रस्ट हो जाएगा। क्लियर? ठीक है, तो सबसे अंदर की परत कोर, फिर उसके बाद मेंटल, और फिर सबसे बाहर की परत क्रस्ट। ठीक है, इतनी चीज क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पर question क्या है देखिएगा कि when does the spring tide occur, है ना, वसंत ज्वार कब आता है? तो ये तो हम लोगों को पता है ना टाइड क्या होता है। ठीक, तो बिल्कुल ये आपके जो आ, सागर वगैरह होते हैं उसमें बिल्कुल यहाँ पर आपको देखने को मिलता है टाइड, है ना। तो देखिएगा यहाँ पर कि जो वसंत ज्वार है वो कब आता है, तो when does the spring tide occur, तो ये कब आएगा? जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी समरेख हो, मीन्स जब सन, मून और अर्थ क्या हो, कोलिनियर हो, तब क्या होगा, स्प्रिंग टाइड आएगा। क्लियर? तो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, soon, sun, moon and earth are collinear, means सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जब समरेख हो तब यहाँ पर क्या आएगा, स्प्रिंग टाइड आएगा। Clear? So sun, moon and earth are collinear.
आगे बढ़ते हैं, circumference of earth at equator is approximately, तो बिल्कुल भूमध्य रेखा पर पृथ्वी की परिधि लगभग है, तो बिल्कुल ये लगभग है कितनी, चालीस हजार किलोमीटर। कितनी है, चालीस हजार किलोमीटर। क्लियर। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, circumference of earth at equator, equator पर जो अर्थ की जो सरकमफेरेंस है, जो अर्थ की जो परिधि है वो कितनी है अप्रॉक्स, वो है चालीस हजार किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं, ऑन सेकेंड, ये वाला question अभी रहने दो, आगे बढ़ते हैं, हाँ चलो कर लो। On second, on twenty second December where does the day is longest and night is shortest. बाईस दिसंबर को दिन सबसे लंबा और रात सबसे छोटी कहाँ पर होती है? तो ये होती है मेलबर्न में। कहाँ होती है भैया? मेलबर्न में। तो इसको याद रखिएगा, ये रटने वाला question है, मैं इसको इंपॉर्टेंट लिख दे रहा हूँ क्योंकि exam में पूछा जाता है। तो बिल्कुल बाईस दिसंबर को दिन सबसे लंबा और रात सबसे छोटी कहाँ होती है? तो मेलबर्न में होती है। आगे बढ़ते हैं, which energy is stored in the tide of ocean. Clear, समुद्र के ज्वार में कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? तो ये होती है आपकी हाइड्रोलिक भी, पोटेंशियल भी और काइनेटिक भी। क्लियर, इसको पोटेंशियल लिख दो। अब kinetic energy, potential energy, hydraulic, ये क्या है, ये हम लोगों ने General Science की क्लास में पढ़ चुके हैं। क्लियर, तो General Science की क्लास जिस स्टूडेंट ने नहीं देखी होगी भी वो General Science की क्लासेस जो है वो देख लीजिएगा, अभी उसमें और क्लासेस अपलोड होगी General Science की। ठीक है, चलो तो बिल्कुल यहाँ पर जो समुद्र के जो टाइड में कौन सी यहाँ पर एनर्जी होती है, कौन सी एनर्जी स्टोर होती है, तो हाइड्रोलिक, पोटेंशियल और काइनेटिक। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is called white of the earth. White of the earth किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है, क्रस्ट, मेंटल या फिर कोर को? तो ध्यान रखिएगा व्हाइट ऑफ द अर्थ किसे कहा जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर। तो बिल्कुल यहाँ पर जो व्हाइट ऑफ द अर्थ है वो कहा जाता है मेंटल को। किसे कहा जाता है? मेंटल को। क्लियर, तो इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा, व्हाइट मेंटल ऑफ अर्थ किसे कहा जाएगा, मेंटल को। आगे बढ़े, what is the distance between two latitude lines. दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग होती है। Very important question, very very important question, बहुत बार exam में पूछा गया है। What is the distance between two latitude lines, तो आंसर हो जाएगा आपका 111 किलोमीटर। ठीक है, दो लैटिट्यूड लाइंस के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, वो होती है आपकी, अ, 111 किलोमीटर। और अगर मैं आपसे लॉन्गिट्यूड पूछ लूँ तो, अगर मैं यहाँ पर अगर आपसे लॉन्गिट्यूड, चलो मैं अगले question में यहाँ पर होगा क्या, टोटल लैटिट्यूड लाइंस, हाँ चलो ये है। आगे बढ़ते हैं, ये वाला question देखो, what is the total latitude lines. अब देखो ये जो question था इसमें क्या बताना था कि दो लैटिट्यूड लाइंस के बीच का डिस्टेंस कितना है, तो वो 111 किलोमीटर है। और हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि टोटल लैटिट्यूड लाइंस होती कितनी है, कुल अक्षांश रेखा कितनी होती है। तो ध्यान रखिएगा ये होती है कुल 181। कितनी होती है, 181। और अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि टोटल लॉन्गिट्यूडिनल लाइन कितनी होगी, लॉन्गिट्यूडिनल तो वो होती है कितनी, 360, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक। फिर से देख लेते हैं, what is the distance between two latitude lines, 111 kilometre. तो टोटल लैटिट्यूड लाइंस है कितनी, 181, और टोटल लॉन्गिट्यूड कितनी है, 360, ठीक है। आगे बढ़े, what is the time interval between longitude to another, एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समांतरल होता है। तो ध्यान रखिएगा, मैं आपको इसको बता भी देता हूँ, है ना, सॉल्व करके बता देता हूँ ताकि चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर हो जाए। यहाँ कर दूँ, यहाँ स्पेस है, ठीक। देखो तो ये हमेशा आपको याद रहेगा। देखेगा हमसे question में क्या पूछा कि भाई दो लॉन्गिट्यूडिनल के बीच कितना जो है वो समय होता है, ठीक है, टाइम इंटरवल कितना होता है। तो देखो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, अब भी मैंने आपको यहाँ पर बताया कि टोटल लॉन्गिट्यूड कितने हैं, टोटल लॉन्गिट्यूड यहाँ पर कितने हैं, 360, ठीक। अच्छा, और टोटल टाइम कितना होता है, टोटल समय कितना होता है पर डे, एक दिन में 24 घंटे होते हैं, 24 घंटे। तो total longitude in one hour कितना हो जाएगा, तो एक घंटे में कितना लॉन्गिट्यूड हो जाएगा, total longitude in one hour कितना हो जाएगा, 360 बटे चौबीस, है ना। तो यहाँ से आपको कितना आ गया, one longitude is equals to, कि ये कितना हो जाएगा यहाँ से 15, है ना, 15 लॉन्गिट्यूड हो जाएगा। कितना हो जाएगा यहाँ से 15 लॉन्गिट्यूड, कितना हो जाएगा 15 लॉन्गिट्यूड, है ना, 15 लॉन्गिट्यूड आ जाएगा। तो बिल्कुल एक लॉन्गिट्यूड किसके बराबर हो जाएगा, अगर मैं आवर में पूछूँ तो वन बाय फिफ्टीन आवर के। जब भाई ए 15 लॉन्गिट्यूड है, total longitude in one hour, एक घंटे में 15 लॉन्गिट्यूड है, तो एक लॉन्गिट्यूड एक बटा पंद्रह के बराबर होगा, एक बटा पंद्रह घंटे, है ना। तो बस इसको अब आपको मिनट में कन्वर्ट करना है, तो बस एक बटा पंद्रह इंटू साठ कर दो, तो ये कितना हो जाएगा, पंद्रह वन ज़ा, ये हो जाएगा फोर ज़ा, तो कितना आ गया यहाँ पर 4 मिनट, कितना आ गया 4 मिनट, क्लियर। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका आंसर कितना हो जाएगा 4 मिनट। तो what, what is the time interval between one longitude to another, answer is 4 minute, clear. अब आपको ये ध्यान में नहीं रखना है कि आया कैसे, बस आपको इसको याद रखना है कि भाई दो लॉन्गिट्यूड के बीच का जो टाइम इंटरवल होता है वो 4 मिनट होता है। इतनी चीज़ क्लियर है। अगले question पे आते हैं, the latitude of the south pole is, दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश है, तो ध्यान रखिएगा ये है 90 degree, clear. The latitude of the south pole, ये सारे डिग्री में है, इसको डिग्री में कर लीजिएगा सारों को। तो बिल्कुल the latitude of the south pole is 90 degree, बिल्कुल सही है ये तो, है ना। नेक्स्ट क्लास में चलो मैं अभी आपको डायग्राम बना के दिखा भी देता हूँ, ठीक। चलो देखो सर्कल कहाँ से बनेगा, चलो अपन अपन ही बना लेते हैं थोड़ा सा, ये है, ठीक। यहाँ पर देखिएगा ये इक्वेटर के लिए बना लिया हमने, सिर्फ समझाने के लिए मैं आपको कर दे रहा हूँ, है ना। देखिएगा ये इक्वेटर हो गया, अलग कलर से बता देता हूँ, ये इक्वेटर, ठीक है, जो कि ज़ीरो डिग्री पर है, ज़ीरो डिग्री पर है। ये होता है tropic of Cancer, tropic of Cancer बोले तो कर्क रेखा, है ना, जो कि साढ़े तेईस डिग्री पर है, साढ़े तेईस डिग्री पर है, क्लियर। उसके बाद ये है आपका आर्कटिक सर्कल, है ना, आर्कटिक सर्कल, ठीक, आर्कटिक सर्कल जो कि साढ़े छियासठ डिग्री पर है, जो कि साढ़े छियासठ डिग्री पर है, ठीक। और ये जो आपका हो जाएगा ये हो जाएगा नॉर्थ पोल जो कि नब्बे डिग्री पर है, ठीक। उसी प्रकार से यहाँ पर अगर आप आ जाओगे तो ये हो जाएगा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है, मकर रेखा जो कि आपके साढ़े तेईस डिग्री पर है, ठीक। उसी प्रकार से ये जो है ये आपका क्या है, अन-, आ, अंटार्कटिक सर्कल, है ना, ये आर्कटिक सर्कल है, ये अंटार्कटिक है, अंटार्कटिक सर्कल जो कि आपके साढ़े छियासठ डिग्री पर है। और ये जो हो जाएगा ये अब आपका क्या हो जाएगा, साउथ पोल हो जाएगा जो कि नब्बे डिग्री पर है, क्लियर। तो वही चीज़ यहाँ पर पूछी थी, the latitude of the south pole is ninety degree. क्या इतनी चीज़ क्लियर है? ठीक है, चलो एक question यहाँ पर और पूछा जाता है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, जो कर्क रेखा है, वो हमारे देश से, वो भारत से कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो ध्यान रखिएगा वो कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, क्लियर। मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस चीज़ को थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक। चलो आगे बढ़ें। The difference of the longitudinal position of the two places on the earth is 15 degrees. What will be the difference in local time? ये तो अब भी मैंने यहाँ पर आपको बताया, पृथ्वी पर दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य का अंतर 15 डिग्री है, तो स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो देखो 15 लॉन्गिट्यूडिनल किसके बराबर होता है, तो 15 लॉन्गिट्यूडिनल जो होगा, 15 लॉन्गिट्यूडिनल जो होगा आपका, 15 लॉन्गिट्यूडिनल जो होगा वो 1 आवर के बराबर होगा। तो बस यही तो हमें बताना था। तो बस 15 लॉन्गिट्यूडिनल यहाँ पर पूछा था, तो किसके बराबर हो जाएगा, एक घंटे के बराबर हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़े, चलिएगा अगला question, इफ द डिफरेंस, देखो न्यूमेरिकल भी कभी कभी पूछ लेता है Geography के, तो इसको ध्यान रखेगा। If the difference in time between two places is two hour twenty minute then the difference in longitudinal will be. यदि दो स्थानों के बीच समय में अंतर दो घंटे बीस मिनट है तो देशांतर में अंतर होगा, मींस लॉन्गिट्यूडिनल में डिफरेंस कितना होगा हमें ये बताना है। तो देखो आपको कुछ भी नहीं करना, हमें तो सबसे पहले इसको मिनट में कन्वर्ट कर लो। दो घंटे बीस मिनट को आप मिनट में कन्वर्ट करो, कितना हो जाएगा, दो घंटा मीन्स एक सौ बीस मिनट प्लस ये बीस, एक सौ चालीस मिनट हो गया, है ना, एक सौ चालीस मिनट हो गया। डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय यहाँ पर हमारा क्या आया था, ये देखो यहाँ पर हमारा एक लॉन्गिट्यूडिनल जो है वो चार मिनट के बराबर आया था। तो बस यहाँ पर आप क्या कर दो, चार से इसको डिवाइड कर दो, तो आपको पता चल जाएगा कितने डिग्री का लॉन्गिट्यूड है।
चार। तो ये कितना हो जाएगा जब आप इसको सॉल्व करोगे पैंतीस बार में, है ना? तो बिल्कुल यहाँ पर कितना आ जाएगा, पैंतीस डिग्री। क्लियर हो गया ऑप्शन डी। कुछ भी नहीं करना, जब भी अगर आपसे ऐसा पूछ ले कि भाई लॉन्गिट्यूडनल के बीच का डिफरेंस कितना होगा, तो आप जो भी वहाँ पर समय दिया होगा उसको चार से डिवाइड कर देना। चार से हम क्यों डिवाइड कर रहे हैं? क्योंकि भाई एक लॉन्गिट्यूडिनल जो होता है वो चार मिनट के बराबर होता है, इसीलिए। तो हमें बताना है कि कितने लॉन्गिट्यूडिनल होंगे, तो पैंतीस डिग्री लॉन्गिट्यूडिनल होंगे। क्लियर है इतनी चीज़ें? ठीक है, तो ऐसे हमें question करना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से which of the following is metamorphic rock, निम्न में से कौन सी मेटामॉर्फिक जो का, कायांतरित शैल है मेटामॉर्फिक रॉक है। तो रॉक वाली चीज़ें तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे, बट फिर भी यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जो मेटामॉर्फिक रॉक होती है वो होती है संगमरमर मार्बल। क्लियर? मेटामॉर्फिक रॉक्स जो होती हैं वो कौन सी होती हैं? मार्बल होती हैं, संगमरमर होती हैं। ठीक है, इतनी चीज़ें क्लियर है, इतनी चीज़ क्लियर है। बाकी की चीज़ें अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, इस वीडियो में हम लोग इतने ही रखते हैं। क्लियर? अगर आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइए क्लास कैसी लग रही, होमवर्क जो मैंने पूछा है उसका आंसर दीजिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।